नमस्कार दोस्तों, GRY 2 India YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज का अपना जो टॉपिक है जो है मोनोपुलेटिंग ऑफ डेटा, जो डीबीएमएस से related most important MCQ series. तो सबसे पहला question, row of a relation are known as the, एक रिश्ते की पंक्तियों को के रूप में जाना जाता है। तो किस रूप में जाना जाता है? वो जाना जाता है रिकॉर्ड के रूप में। Next second question, which one of the following is type of data manipulation command. तो मैनिपुलेशन जो कमांड होता है वो कौन सा होता है? तो यहाँ पे देख सकते हैं कि निम्न में से कौन सा एक प्रकार जो डेटा मैनिपुलेशन कमांड है, तो वो कौन सा है? वो है यहाँ पे डिलीट। तो सही आंसर होगा सेकंड का ए। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा command data definition language, data definition language जिसे हम बोलते हैं डीडीएल कमांड का एक प्रकार है। तो डीडीएल कमांड का जो प्रकार है वो कौन सा है? वो है क्रिएट। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा टॉप डाउन दृष्टिकोण है जिसमें इकाई के उच्च स्तर को दो निम्न संस्थानों में विभाजित किया जाता है? तो विभाजित किया जा सकता है, तो किसमें विभाजित किया जाता है? तो यहाँ पे जो होता है स्पेशलाइजेशन। तो सही आंसर होगा इसका फोर्थ का ए। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस एक में एक उच्च स्तरीय इकाई बनाने के लिए कई निचली संस्थाओं को एक साथ समूहीकृत या संयुक्त किया जा सकता है? तो यहाँ फिफ्थ का जो सही आंसर होगा वो होगा बी, जनरलाइजेशन। तो सही आंसर होगा इसका बी। नेक्स्ट सिक्स नंबर, एक रिलेशन डेटाबेस में फील्ड में विभाजित प्रत्येक टपल्स, तो प्रत्येक टपल्स को किस रूप में जाना जाता है? तो वो जाना जाता है यहाँ पे डोमेन्स के रूप में। तो सही आंसर होगा इसका A. The term TCL stand for, तो टीसीएल की जो फुल फॉर्म होती है वो कौन सी है? तो वो है ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज। तो टीसीएल क्या होता है? ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज। तो सही आंसर इसका बी। नेक्स्ट, संबंध परक तालिका में निम्नलिखित में से किसे विशेषता शब्द दर्शाया गया है? तो मतलब एट्रीब्यूट। तो एट्रीब्यूट किस में दर्शाया गया है? तो, तो एट का जो सही आंसर वो होता है कॉलम। तो इस तरीके से हम यहाँ पे ये कॉलम शो करते हैं। तो ये होती है रो यहाँ पे और ये होते हैं अपने कॉलम। तो कॉलम के जो फील्ड होता है, तो कॉलम में क्या होता है, यहाँ पे फील्ड होता है और जिसे हम क्या कहा जाता है, एट्रीब्यूट कहा जाता है। तो सही आंसर होगा इसका ए। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा संबंध विशेषताओं की संख्या को संदर्भित करता है? मतलब number of attribute in relation. तो यहाँ नाइन्थ का जो सही आंसर होगा वो होगा सी, जिसे हम क्या बोलेंगे, डिग्री। नेक्स्ट टेन, डेटाबेस प्रबंधन मतलब डेटाबेस मैनेजमेंट प्रणाली में डेटा का अनुरोध करने के लिए एप्लीकेशन प्रोग्राम में निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? तो किसका उपयोग किया जाता है यहाँ पे? तो वो किया जाता है यहाँ पे, सही आंसर होगा इसका बी, डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज, जिसे हम बोलते हैं डीएमएल।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस कमांड का प्रयोग किसी तालिका में मौजूदा पंक्ति को हटाने के लिए, तो मौजूदा पंक्ति को हटाने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पे 11 का जो सही आंसर है जो बोलेंगे हम यहाँ पे सी डिलीट। नेक्स्ट, डेटाबेस में किसी ट्रांजैक्शन को स्थायी रूप से सेव करने के लिए, तो ट्रांजैक्शन को स्थायी रूप में मतलब परमानेंटली सेव करने के लिए किसका यूज किया जाएगा, तो वो किया जाएगा कमेंट। तो सही आंसर होगा ट्वेल्व का बी। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा command SQL SQL structure query language database में रिलेशन बनाने या डिलीट करने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो क्या किया जाता है डिलीट करने के यहाँ पे ड्रॉप। नेक्स्ट, डेटाबेस को अंतिम प्रतिबद्ध स्थिति में पुनर्स्थापित करने के लिए निम्न से किस कमांड का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे रिस्टोर करने के लिए जो कमांड यूज किया जाता है तो वो है यहाँ पे रोल बैक। सही आंसर होगा ए। नेक्स्ट, डेटाबेस प्रबंधन प्रणाली मतलब यहाँ पे डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के संग्रहण मतलब यहाँ पे कलेक्शन के रूप में माना जा सकता है, जो हमें डेटाबेस बनाने और बनाए रखने में सक्षम होता है, डेटाबेस बनाने और बनाए रखने में। तो यहाँ 15 का जो सही आंसर होगा वो होगा A program. Next, DFD stand for, तो डीएफडी की फुल फॉर्म होती है डेटा फ्लो डायग्राम। तो सही आंसर होगा 16 का यहाँ पे ए। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक विशिष्ट समय पर डेटाबेस में संग्रहित जानकारी के संग्रह को संदर्भित करता है? तो जानकारी के डेटा को जो डेटाबेस को संग्रहित करता है, तो यहाँ 17 का जो सही आंसर है वो है इंस्टेंस ऑफ डेटाबेस। तो सही आंसर है 17 का बी। 18 शब्द डेटा स्वतंत्रता मतलब डेटा इंडिपेंडेंस रेफर टू, तो डेटा इंडिपेंडेंस क्या होता है? तो ये जो होता है वो होता है यहाँ पे program are not dependent on the physical attribute of the data, और फिर एक होगा यहाँ पे program are not dependent on the logical attribute of data. तो इसका सही आंसर है यहाँ पे ए और सी, तो इसका सही आंसर होगा यहाँ पे डी। नेक्स्ट 19, रिलेशनल कैलकुलस क्या है? तो रिलेशनल जो कैलकुलस होता है ये क्या होता है? तो ये होता है it is non procedure language. तो सही आंसर होगा इसका सी। 20, निम्नलिखित में से कौन डेटाबेस सामग्री में कुल दृश्य को संदर्भित करता है? तो यहाँ पे जो 20 का सही आंसर है वो है यहाँ पे C conceptual view. Next, DML data manipulating language provide, मतलब इसका जो पर्पज है वो क्या है, उद्देश्य क्या प्रदान करता है? तो यहाँ पे 21 का जो सही आंसर वो है यहाँ पे C manipulation and processing of database. Next, ODBC stand for, तो ODBC की जो फुल फॉर्म है वो क्या है? तो वो है यहाँ पे open database connectivity.
नेक्स्ट, डेटाबेस के आर्किटेक्चर को किस रूप में देखा जा सकता है? तो डेटाबेस के आर्किटेक्चर को किस रूप में देखा जा सकता है? थ्री लेवल। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा सी। रिलेशन मॉडल में रिलेशन को आमतौर पे कहा जाता है, तो रिलेशन को आमतौर पे क्या कहा जाता है? तो वो कहा जाता है यहाँ टेबल्स। तो सही आंसर होगा इसका ए। ट्वेंटी फाइव, डेटाबेस प्रबंधन क्वेरी भाषा आमतौर पर के लिए डिजाइन किया गया। तो यहाँ पे जनरली जो डिजाइन फॉर क्वेरी, तो ये किस लिए किया गया है? तो ये किया गया है यहाँ पे specify of the structure of the database, support in the development of the complex application of software और support end user who English like commands. तो इसका सही आंसर होगा डी। नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स, निम्न में से किस कुंजी का प्रयोग सामान्यतः तालिकाओं के बीच संबंध को दर्शाने के लिए किया जाता है? तो यहाँ रिलेशनशिप बिटवीन द टेबल, तो यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स का सही आंसर होगा वो होगी फॉरेन की। नेक्स्ट, निम्न में से किस स्तर को अंतिम उपयोगिता के लिए बंद स्तर माना जाता है? तो मतलब एंड यूजर माना जाता है, तो किससे माना जाएगा? वो माना जाएगा एक्सटर्नल लेवल को। नेक्स्ट ट्वेंटी एट, लॉगिन के लिए एक कंप्यूटर सुरक्षा प्रोटोकॉल को सूचना प्रणाली के घटक के उदाहरण के रूप में माना जा सकता है। तो यहाँ पे जो ट्वेंटी एट का जो सही आंसर है वो है बी, प्रोसीड्योर। नेक्स्ट, कॉलम में मानों की संख्या ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित में से किस कीवर्ड का उपयोग किया जाता है? मतलब जो कॉलम में यदि हमको मान ज्ञात करना है, कैलकुलेशन करनी है वैल्यू की, तो यहाँ पे जो ट्वेंटी नाइन का जो सही आंसर होगा वो होगा काउंट। नेक्स्ट, डेटाबेस के समग्र डिजाइन को परिभाषित करने के लिए आमतौर पर निम्नलिखित में किसका उपयोग किया जाता है? तो डेटाबेस में समग्र डिजाइन को परिभाषित करने के लिए, तो यहाँ ओवरऑल जो डिजाइन बनाया जाता है वो किसके द्वारा? तो यहाँ पे जो थर्टी का जो सही आंसर होगा वो होगा स्कीमा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।